Hello guys, Dhananjay here and आज रिलायंस का एजीएम था, यानी कि एनुअल जनरल मीटिंग। इस एजीएम में मुकेश अंबानी ने बहुत सारी बातें की है एंड उसमें से एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ थी, वो थी जियो के बारे में। एंड इस वीडियो में मैं आपको वो सारी चीज़ें बताऊंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो भी 5 मिनट के अंदर। So before further delay let's get started. And first important news ये है कि 5 सितंबर के बाद किसी भी ब्रांड के लिए आपको सिम कार्ड मिल जाएगा। आपके पास Xiaomi का फोन होने दो, OnePlus का होने दो, Samsung, Lenovo, किसी का भी फोन होने दो, आपको सिम कार्ड मिल सकता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, उसके लिए कुछ पैसा देना नहीं है। एंड वो जो सिम कार्ड मिलेगा उसके ऊपर आपको free unlimited data, calling and SMS मिलेगा। एंड ये सब एक्टिवेटेड होगा 31 दिसंबर तक। तो प्रीव्यू ऑफर जो है वो एक्सटेंड किया है, पहले 3 महीने का था, अभी 31 दिसंबर तक they are not launching it officially, तो बीटा फेज में ही रहेगा। और इसके वजह से अनलिमिटेड डेटा, अनलिमिटेड कॉल्स है, कोई भी फोन होने दो। एंड अगर आपने 2 महीने पहले सिम कार्ड लिया तो उसकी जो अनलिमिटेड की वैलिडिटी थी वो 3 महीने से एक्सटेंड होकर 31 दिसंबर तक जाएगी। एंड मैंने लाइव फोन के साथ मेरा जियो का फर्स्ट सिम कार्ड लिया था, उसके ऊपर मुझे अभी मैसेज आया कि उसकी जो वैलिडिटी है वो 31 अक्टूबर तक एक्सटेंड कर दी गई है। एंड मोस्ट प्रोबेबली उसके बाद मुझे और एक मैसेज आएगा जिसमें बताएंगे कि 31 दिसंबर तक वैलिडिटी एक्सटेंड की गई है, which is a very good thing. So अभी आपको कोई भी बारकोड जनरेट करने की जरूरत नहीं है, कोई बारकोड कुछ नहीं। अगर आप मुंबई और दिल्ली में रहते हो तो अभी आपको सिम कार्ड सिर्फ 15 मिनट्स में एक्टिवेट करके मिल सकता है। मतलब आप स्टोर में जाओ, डॉक्यूमेंट सबमिट करो, इसको मुकेश अंबानी बोल रहे थे eKYC form होगा, और जैसे ही आप सिम कार्ड लोगे 15 मिनट में स्टोर से बाहर पड़ोगे, वैसे ही सिम कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा। एंड कुछ दिनों से लोग जो सिम कार्ड ले रहे हैं वो उसको एक्टिवेट होने के लिए 1 हफ्ता 2 हफ्ते लग रहे हैं, फिर भी सिम कार्ड एक्टिवेट नहीं हो रहा है। वेराज मुंबई और दिल्ली के लिए अभी के लिए 15 मिनट में एक्टिवेट हो जाएगा 5 सितंबर के बाद। एंड इंडिया के बाकी जो बड़े सिटीज है उनमें भी ये नेक्स्ट 3 to 4 weeks में ऑफर आ जाएगा, जिसमें आपका सिम कार्ड 15 मिनट्स में एक्टिवेट हो जाएगा। एंड ये सिम कार्ड लेने के लिए आपको बस आधार कार्ड की जरूरत है, यही एक डॉक्यूमेंट है, उसकी जेरोक्स लेके जाना, आपको सिम कार्ड मिल जाएगा। एंड आपकी age should be more than 18, अगर आपकी एज 16-17 है तो आपको सिम कार्ड मोस्ट प्रोबेबली नहीं मिलेगा। एंड अभी तक हम लोग ने बात की है 31 दिसंबर के बारे में, जब तक सब अनलिमिटेड है, 4G data calling सब अनलिमिटेड है, लेकिन 31 दिसंबर के बाद जब जियो ऑफिशियली लॉन्च होगा और सारा अनलिमिटेड बंद हो जाएगा। अगर आपको जियो का प्लान खरीदना है तो उसके प्लान्स भी मुकेश अंबानी ने बता दिए थे, जैसे कि 149 रुपीज में आपको 0.3 GB data मिलेगा, इसका मतलब है 300 MB 150 रुपए में। और लीक्स जो आए थे वो बता रहे थे कि 50 रुपए में 10 GB 4G देंगे। एंड जैसे कि मैंने मेरे डेली टेक न्यूज में बोला था, मैं 10 GB of data 100 rupees में 20 GB और 400 रुपीज का डेटा पैक करेंगे तो 60 GB of data मिलेगा। ये 91 मोबाइल से इमेज मिली है एंड मुझे बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी लगती है कि ये इमेज मोस्ट प्रोबेबली फेक ही होगी। अगर ऐसे इमेजेस आएंगे तो उस पर बिलीव मत करना, I don't think so that those are going to be true unless and until it launches, so don't get your hopes too high. तो वो आखिरकार ट्रू ही होगा। अगर आपको 10 GB का डेटा चाहिए तो उसके लिए आपको 999 का रिचार्ज करना पड़ेगा। Oh my god, that is so costly.
एंड ये सिम कार्ड के ऊपर सबको फ्री वॉइस कॉलिंग होगी, फ्री वॉइस कॉलिंग, उसके लिए कुछ पे नहीं करना। मुकेश अंबानी ने बोला कि why pay for two things when you can pay for one thing only. So उनका मतलब था कि वॉइस के लिए अलग पे क्यों करना है और डेटा के लिए अलग पे क्यों करना है, दोनों के लिए एक साथ ही पे करेंगे। तो उन्होंने वॉइस कॉलिंग फ्री कर दिया, तो वो बहुत ही बढ़िया चीज़ है। लेकिन make sure that you have a handset which has VoLTE enabled. And let's assume आपके पास एक फोन है जिसमें 4G तो है लेकिन VoLTE enabled नहीं है, जैसे कि you eureka है या फिर you euphoria है, OnePlus 1 है, OnePlus 2 है, तो वो फोन में कॉल्स करने के लिए आपको जियो ज्वाइन एप्लीकेशन यूज करना पड़ेगा compulsory. And Jio join application use करने के लिए आपको आपका 4G connection हमेशा चालू रखना पड़ेगा। एंड जैसे ही आप 4G connection चालू करोगे तो 4G data consume होगा। एंड जैसे ही 4G data consume होगा, अगर आपने 150 रुपीज का रिचार्ज किया let's assume, तो आपको 300 MB का ही लिमिटेशन है। तो 300 MB अगर आप 2-4 घंटा बात करते हो तो 300 MB तो वैसे ही खत्म हो जाएगा। तो रिमेंबर this that अगर आप इसके बाद फोन लेने वाले हो तो मेक श्योर that वो फोन में VoLTE enabled है, जैसे कि Redmi Note 3, Redmi 3S Prime या फिर Lenovo Vibe K5 Note, जिसमें Lenovo ने बोला है कि VoLTE enable करेंगे फ्यूचर में। या फिर आपके पास OnePlus के डिवाइस है, यानी कि OnePlus 2, OnePlus 3 या फिर OnePlus 1, तो उसमें भी VoLTE enable होने वाला है सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद, जो अभी तक हुआ नहीं है। So make sure that the phone which you are going to buy in the future has VoLTE enabled. And I want to give you guys one tip that अगर आपको जियो सिम कार्ड लेना है तो 5 सितंबर को सुबह 9 बजे जाके ही दुकान के बाहर लाइन लगा देना, क्योंकि अगर आप थोड़ा लेट करोगे तो बहुत बड़ी लाइन होने वाली है। अभी ये सारी जो न्यूज़ है मुकेश अंबानी साहब ने बोला है, तो सारा मीडिया कवर करेगा, टीवी पे न्यूज़ आएगी, न्यूज़पेपर में आएगा, तो सब लोगों को जो इंटरनेट यूज नहीं करते वो लोग को भी पता चल जाएगा कि अनलिमिटेड डेटा, 4G सब फ्री मिलने वाला है। तो आप लोग जो अभी यूट्यूब वीडियो देख रहे हो, मेक श्योर that आप लाइन में जाके जल्दी से जल्दी खड़े हो जाओ और सिम कार्ड ले लो। So yeah, this is pretty much it for this video guys. Thank you for watching. Don't forget to smash that like button if you like this video and don't forget to hit that subscribe button if you haven't already, because many more awesome videos like these are going to come real soon on the channel. And मैं मेरे चैनल पे डेली टेक न्यूज बनाता हूँ, वेयर जो ऐसे डेली न्यूज आता है वो मैं सुबह ही 10 बजे अपलोड कर देता हूँ, वो भी आपको तुरंत मिल जाएंगे। So don't forget to hit that subscribe button if you haven't already. So yeah, thank you guys, thank you for watching.